अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक सवाल ये है कि बहन का मैयत की जायदाद में कितना हिस्सा है, यानी जो शख्स मरा है उस मरने वाले की अगर बहन हो तो वो अपने भाई के माल में कितना हिस्सा पा सकती है। तो देखिए, विरासत के मामले में मरने वाले की बहन की कुल पांच हालतें हो सकती हैं, पांच सूरतों में से कोई सूरत हो सकती है। एक सूरत तो ये हो सकती है कि बहन महजूब होगी, ब्लॉक होगी, यानी उससे कुछ भी नहीं मिल सकता है। ये सूरत तब होगी जब मरने वाले की मुज़क्कर औलाद हो या मरने वाले की ऊपरी नस्ल में मुज़क्कर मौजूद हो, यानी बाप दादा मौजूद हो। तो मरने वाले के नीचे निचली नस्ल में या ऊपरी नस्ल में अगर कोई मुज़क्कर मेल रिश्तेदार है, यानी बेटा पोता या बाप दादा वगैरह है, तो बहन महजूब हो जाएगी, उसे कुछ नहीं मिलेगा। ये बहन की पहली सूरत है। दूसरी सूरत यह है कि बहन को मरने वाले की जायदाद में, अपने भाई की जायदाद में 50% मिलेगा, आधा। ये कब होगा? अल्लाह ने कुरान में इसका जिक्र किया, सूरह निसा आयत 176 में अल्लाह फरमाता है, इनिमरुन हलका लैसा लहू वलदुन वलहु उख्तुन फलहा निस्फ़ मा तरका। अल्लाह कहता है कि अगर कोई आदमी मर गया, उसकी औलाद नहीं है, अगर कोई आदमी मर गया और उसकी औलाद नहीं है, वलहु उख्तुन, और उसकी बहन है, औलाद नहीं है और उसकी बहन है, फलहा निस्फ़ मा तरका, तो उसकी बहन को कितना मिलेगा? आधा, एक बटा दो, आधा। यानी अगर कोई आदमी दो करोड़ छोड़ के मर गया है और उसकी बहन मौजूद है, उसकी अपनी औलाद नहीं है लेकिन उसकी बहन मौजूद है, तो बहन को एक करोड़ मिलेगा और बाकी जो एक करोड़ है वो उसके दूसरे रिश्तेदारों में जो अवेलेबल होंगे उनमें बटेगा। ये दूसरी शक्ल है। तीसरी शक्ल ये है कि बहन को दो बटा तीन में से कुछ मिलेगा। ये तब होगा जब बहन एक से ज़्यादा हो, यानी भाई मरा, अब उसकी बहन है और साथ में एक और बहन है, दो या दो से ज़्यादा, दो तीन चार पाँच कितनी भी, यानी बहन अकेली नहीं है, उसकी कई बहनें हैं। तो जब कई बहनें हों तो उस पूरे ग्रुप को, बहनों के ग्रुप को दो बटा तीन मिलता है, यानी दो तिहाई। चुनांचे कुरान में अल्लाह ताला ने कहा सूरह निसा आयत 176 में, फ़इन कानत इस्नतैनि फ़लहुमा सुलुसानि मिम्मा तरका, कि अगर मरने वाले की बहन दो हो, या मुराद ये भी है कि दो से ज़ायद हो, तो इन बहनों को मिलेगा दो बटा तीन। तो ये तीसरी शक्ल है कि बहनों को दो बटा तीन मिलता है। एक चौथी शक्ल ये है कि एक आदमी मर गया, अब उसकी बहन है, साथ में उसका भाई भी है।
तो इस सूरत में बहन को जो मिलेगा उसके बारे में कुरान ने कहा सूरह निसा आयत एक सौ छिहत्तर में, व इनकानु इख़वत रिजालन व निसाअन फलिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। अल्लाह फरमाता है कि अगर एक आदमी मर गया और उसकी ज़िंदा बहन भाई हैं तो मुज़क्कर को जो मिलेगा वो दो मुअन्नस के बराबर मिलेगा, यानी एक भाई को जो मिलेगा वो डबल होगा बनिस्बत उस हिस्से के जो एक बहन को मिलेगा। तो ये चौथी हालत है। पांचवी एक हालत है बहन की कि वो रिमेनिंग शेयर पाएगी, यानी जो असहाबुल फुरूज़ हैं, यानी उसका भाई मर गया तो उसके भाई के माल में जो मुतय्यन हिस्सा पाने वाले हैं, जैसे उसकी बीवी है मान लीजिए, तो मुतय्यन हिस्सा उसको दे डालेंगे, या उसकी बेटी है तो मुतय्यन हिस्सा उसको दे डालेंगे, और उसके बाद जो बचेगा, जो कुछ बचेगा वो सब बहन ले लेगी, यानी बचा हुआ, उसका फिक्स नहीं है कितना मिलेगा, बचा हुआ। ये कब, ये सूरत तब होगी जब मरने वाले की मुअन्नस औलाद हो, मुज़क्कर ना हो, मरने वाले का बेटा ना हो, यानी भाई मरा, भाई का कोई बेटा नहीं, भाई की बेटी है, तो ऐसी सूरत में भाई की बहन भी हो तो बहन को बेटी को देने के बाद जो बचेगा वो बहन को देंगे। मिसाल के तौर पर एक आदमी मर जाता है और उसकी दो बेटियां हैं और एक बहन है, तो ऐसी सूरत में बेटे को मिलेगा दो बटे तीन और एक बटा तीन जो बचेगा वो उसकी बहन को मिल जाएगा। इसके ज़रिए सही बुखारी की हदीस, हदीस नंबर छः हज़ार सात सौ छिहत्तर, अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ने ऐसे ही केस में ये बयान फरमाया कि वमा बकिया फलिल उख्त, कि इस सूरत में जो बचेगा वो बहन के लिए होगा। और उसके बाद कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ऐसे ही फ़ैसला किया था। तो ये कुल पांच सूरतें हो सकती हैं मरने वाले की बहन की, यानी जो शख्स मरा है उसकी बहन या बहनें हों तो इनकी पांच शक्लें हो सकती हैं। एक ये कि ये महजूब हो जाएंगे, कुछ नहीं मिलेगा, और दूसरा ये कि इनको आधा मिलेगा, तीसरा ये कि दो बटे तीन मिलेगा, और चौथा ये कि भाई के साथ शेयर होगा लिज़्ज़क्र मिस्लु हज़िल हुसैन, और पांचवा ये कि रिमेनिंग शेयर मिलेगा, बचा हुआ मिलेगा। तफसील आपके सामने रखी जा चुकी है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इन अहकामात पर अमल की तौफीक दे। आमीन रब्बुल आलमीन।